असलाम वालाइकूम एन बेरी गुद मॉर्निंग जागो लहूर के साथ मैं हूँ सेद अर्मिला असन जना मंजे का दिन है और मैंने आज ब्लू कलर पहने मंजे ब्लू ब्लू जोड़ा रिलेट करने की कोशिट के में कारी यहिए अचे ऑफ नहीं।илर रहता हैं कि कुछी दाम शुब कर दाने के सब्सक्राइब करने की तार मांकी सब्सकरने खरानां की बच्चों की चुंचा की वाज आना श्रो जती है कल Monday है हमने स्कूल नहीं जाना इसी तरह मेरा भी दिल करा था कि मैं भी कहूं कि आज Monday है मेरा ओफिस लाने कर दिलने करा है लेकिन फिर भी आना है और आपको जगाना है जाब आज हम आपके साथ रीसेच तो शेयर करेंगी ल कियां है अउस पर करेंगे स्कूर्में करेंगे से साथ साथ जणाब घ्रिस्ट्व के भी अफसर है तो आज बड़ा इंपॉट्टेट और इंफ्रमेटिफ शो होने वाला है लेकर उससे पहले हम आपको बताएंगे कि फखर आलम जो है पाकिस्तान के पहले वह पहले पाकिस बने लेकिन उन्होंने जिनाब तीन नवेंबर को अपने इस सफर जो दुनिया के गिर्द उन्होंने चक्कर लगाया उसका थाम किया अम एक्टो भी हैं सिंगर भी हैं होस्ट भी है और आप जूंके पाइलिट भी ऑफिसली के लाज कि जिनाब नहोंने अठाइस दिनों में दुनिया का चकर जो है इसको कम्प्लीट करने के सफर पर निकले थे और इस सफर के लिए उन्हें में स्विस्स तयारा साथ कामपरी जो है साइरस इसका बनाया हुआ एक इंजन वाला तयारा जो है इस सफर जो है अम्परीकी रियासत फ्लॉरिडा के पार्क से शुरू तो बहुत सारे स्टार्स हैं उन्हें इनकी सपोर्ट के लिए जुनाब इनकी ट्वीट्स भी की और इनकी अब बिलाखर उत तुमाम तर जो इनका मसला था वह सॉट आउट भी हो गया अब 25 साल बात जब इनका जो खाब था जो बच्पन में देखते थे वह पूरा हुआ है और इनके पास हवाबाजी का जिसको आप कहलें अफ्लाइंग का बहुत कम तजर्बा है और इनके फ्लाइंग आवज है वह अपता कुडान का रिकॉर्ड जा सौ घंटे से भी उनका क पहुंचे और बहर हो किने उस अबूर करने के लिए स्कॉटलिन गए और वहां को चीन दिन के मामलात करने के लिए कुछ देर रुके फिर उनकी अगली मंजल जो थी वह लांडन थी लंडन के बाद उनकी परवास ताखीर से भी पहुंची और वहां पर बहुत प्रॉबलम किया और अब बिलाज उनका सफर खत्म हुआ वह भी फ्लॉरिडा में खत्म हुआ और यह सारा जो सफर है उसमें वन मैन वन प्लेन और वन एंजन पर एक इंजन आले तयारे पिन एन दुनिया का चकर कंप्लीट किया और यह पहले पाकिस्तानी बन चुके हैं और इनको अच्छा इनिशेटव है और बहुत जबदस काम है जनाब हम कंग्राजिलेट करते हैं वक्रे आलम को के वह पहले पाकिस्तानी बने दुनिया का चकर लगाने वाले और अगली रीसरच भी आपको से शियर करें वह मैक्सिको में मुर्दा लोगों के लिए प्रेट में हजार और इसका बेसिकली जो एक पॉपस था कि बहुत सारे जो हिजरत करते हैं लोग वह उनमें जो ट्रांसिट के उधरां हिलाक हुए उन सब क्यों यह इसमें ट्रिबूट पेश किया जाता है और इस वक्त भी अगर सेंट्रल अमेरिकल की बात कीचे तो बहुत सारे अफराद हैं वहां पर हिजरत करें और जो स्या मकामी तक्रीबात जो देखना चाहते हैं वह इस तरह बहुत ज़्यादा ट्राक्ट भी होते हैं अमूमन यह प्रेट जो है दो निवेंबर को मनकित की जाती है जिसमें उनके खांदान बाले जो दुनिया से चले जाते हैं उनकी फैमि की और यह जैसे आप देख सकते हैं कि यह सारी चीजे जो है अपनी ट्रीवी स्क्रीन पर यह स्प्रेट का हिस्सा रही और इस प्रेट को टेलेविजिन पर ब्राड कास्ट भी किया गया और मैक्सिको सिटी में होने वाली इस प्रेट में बहुत सारे अफ्राब में शिरकत जनाब यह थी जो प्रेट हमने आपको बता दिया और इसमें बहुत सारे वराइटी भी होती है बहुत सारे मुजिकल जो कहले अलमेंट वह भी समय आध होता है तो में हर साल तक्रीट की जाती तो जनाब आज हमारा जो मैंने शुरू में यह अनांस किया ता शो में कि थाएं यह पस से और चीजल को अवरा है काफिया तक और से जारे जरी इसमें बहुत सारे अधारेश्य नोयगसें रहे हैं बहुत से दिसकाशन भी करेंगे घु रोट तो जो ने जनाव को दी आ इंसे कि इंपक्ट आ रहा हैं एक्सडेंस की रेश्यों में किस हब कमी आया ह इसके लिए हमारे सब्सक्राइब होंगे लाकर तरी मलेक साब जो के साथ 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 शाहिद भाहिट साथ जो के डिस्टिक एमिर्जिंसी ऑफिसर रेस्क्यू डबल डबल टू लाहूर इन तीनों को वल्कुम करेंगे थाइंक्यू सोमस्ता कामें सब्सक्राइब आगास अगास इसी तरह से किया और हमने कहा कि लोगों में अवेनिस देनी है और काफी हद तक बेहतरी भी आई है आप से जाना चाहेंगे किस अध्यू बहुत शुक्रिया आप हमारा मैसेज मैसेज तक पुंचाने में हमारी मदद करते हैं हैलमिट की केमपेंड के सिलसले में पहल माल रोड के उपर अभी तक जो टोटल लाहॉर में 2,45,000 के करीब हैलमिट ना पहनने वालों के चलान हो चुके है यह उसकी एक इनफोर्शमेंट वाला पहलू था दूसरा उसका एजूकेशन का पहलू था हमने माल रोड के उपर ही पांच कैंप लगाए इसके अलावा हम म करीब हमने फ्री हलमेट लोगों में तक्सीम किये उसके बाद साथ इनफोर्समेंट जब हो गई तो अभी ग्रेजुली चलान की शरा काम होती जा रही है एक तो यह चीज देखने वाली है दूसरा आप देखें के दूसरा इंडिकेटर है विजिबिलिटी तो आप देखें क्योंकि पूरा लाहूर जो है वो ट्रैफिक की फिजिकल प्रेजंस के साथ कवर नहीं होता तो परिफरी पे लोग बच जाते हैं जो शायद नहीं पहन देखें तीसरा इंडिकेटर इसका है ट्रैफिक जो हैड इंजरी है उसमें कितनी कमी आई तो आप देखें के वाइड जैनुन पेशेंट्स को बैड मिलना शुरू हो गए वहां पे ट्रीटमेंट के लिए उनको उपर वो काम हो गया इसके अलावा रेस्क्यू का जो काम है वो भी काम हो गया उसकी वजह से और जो उसमें 10% लोग रह गये हैं उनमें से आप देखें जिस तरह मैंने पहले कहा क जो 20% इंजरीज वाले लोग अभी आ रहे हैं उनमें से अगर हम गौर करें तो तकरीबन 80-90% वो लोग हैं जो सेकेंड सीट में मोट साइकल के पीछे बैठे हो गया तो जब वो गिरता तो उसको चोट लग जाती है और उसमें से 10-12% वो लोग हैं जो परिफरी पे मोट सा ले के चले इनिशली चेंजेक में जब भी कहीं आप चैंज की बात करेंगे तो चेलिब कीडिये रिजिस्दने वो हर बंदा लोगोंने कहा जी गृरी बाद मी का खाना खतंळाया गृरी बैख्प अधया और बोघड गँया इएवन मुझे यहां तक हो आपने लाहोर को ट ये सारी चीजें काफी हद तक मुंकि नहीं हो सकती थी और ट्राफिक पुलिश जिसे लिए चलान सिस्टम इसमें सेफ सिटी की बहुत मावनेत रही इनके साथ तो किस तरह किस तरह आपसे हम जाना चाहें कि रेशो किस तरह इसमें कमी आई रही है बिसमल्ला रवारे जी दो स्टार्ट करने के लिए हमारा डेटा कहता था जी के तीन लाख वाइलेशन रोज होती है लोहर में हम एक सो चाली से करीब जो क्रॉसिंग उनको हम मॉनिटर करते हैं तो हमने पहले पार्ट पे रेड लाइट हो कि है अब हम इसके साथ जो है वान वे की कि खलाफ वर्जी उ के लिए फिर हम कैमरा गर कैश करेंगा किसी मोटर साइकलिस्ट को विदाउट हैलमेट तो हम उसको करेंगे अभी एक और जो इशू आएगा हमें के बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो वालेशन का रहें लेकिन वो फाइन नीट पे का रहें हैं सो वहां पर हमारी एक मेंजर बेनफिट्स आरे हैं बलके तीन ही कहले एक तो शहर की कुपसूरती बहतर होगी डिसिप्लेंड शहर लगता है उससे बड़ी बात यह है कि जैसे लियाकत ने का जी कि 80 परसेंट आपका गिर गया है डिजरी उसमें बड़ा मेजर इंपक्त है जी इसी बात यह जो ट इसमें हम बेसिकली पॉकेट्स को मैनेज का रहे होते थे लेकिन कहीं पर पीछे बॉटल लाग बन रहा होता था ता अब वह चीज़ा स्मूद आउट होगी तो उससे भी इंपक्त आना इसको फ़दर एक्सपैंड क्यूंकि आपने पिटाए कि 1.40 अपर एरिया को केटर कर इसमें हम इंटर फेस कोई नहीं हो साइख मकसद यह था कि ना ट्राफिक पोलीस रोकेगी ना किसी घर जाएगी ना किसी से चला इसमें जो हमारे एंड पे चार लोग हम चलते हैं हम है फिर एक्साइज का डेटा हम यूज करते हैं फिर पाकिस्तान पोस्ट है और फिर यह करने जाती हैं डौकि इसमें और लेर्वन बेर्स करते हैं जो लोग जो घृत्वाल ने गारी अजिए धियर अभू हम अब को एसास हुआ है कि उन्होंने ट्रांसवर करना था वह दो करनी आ तो अब वो जार है एकसाइस के पास उसको ठीक करने के लिए इसी तरह फिर ये जो ट्राफिक पोलीस वाले है इनका ओवरॉल सिनेरियों में तो ये बेसिकली लीड करते हैं तो इनोंने अपना इंपक्त देखना कि इनको कितनी फिसलिटेशन और चाहिए बाकी एजन्सी से तो ये आइस्ता इस्ता जी इंप्रूब करेंगा इंशाला और अशाला अशाला आप शाहिए सब आपकी जानिबाएंगे चुंकि हम रिस्क्यू बात करें भी लाकत साब ने सब्सक्राइब करेंगे जानिबाएंगे किस हद तक बर्डन कम हुआ है या डिवाइड हुआ है मैडम अविसलिक नुमाया तबीली तो आई है सामने सेफ सिटी ने काम स्टार्ट किया ट्रैफिक बार्डन बहुँ ज़्यादा स्पोर्टिव हुए इस काम के अंदर जो है मैं पिछले कुछ सालों का तर्जिया देखू हूं तो जो रोट ट्रैफिक एक्जिन्ट होते थे उसमें तेक्रिजिबन जो था एटी परसेंट चांसे जिए होते थे कि जो मोटर साइकल सुवार जो भाइक सिला रहा है जब और निचे गिरेगा तो से हैड इंजरी होगी ह है जिसमें ना सिर्फ हासात में कमी आई बलके इसमें आप यह भी देखिए कि जो मुटसाइगल सुवार मुटसाइल ते नीचे गिरता है तो हैड इंजरी से बच जाता है तो से माइनर इंजरी होती है अब अगर मैं देखू हूँ अपने लहार का डेटा है मैं आपके जो है फ्रस्टीट देने की जूरत पड़ती है यह जानिके उसमें यह है कि बहुत रहे कैसे में होता है कि जिसमें हमें पेशेंट को हास्पिल करना वड़ता है अगर शफ्रेक्ट करना भी पड़े तो किसी को जो है और जगों पर बोड़ी में जूरी जाती है लेकिन हैं जिसमें जो है नुमाया कमी आई है दूसरा यह था कि एक तो हैलमेट जब पहने तो प्रपर स्ट्रिप करें हलमेट को ताके जो है उसका अच्छा हैलमेट करीड़े तो कि यह आपकी सेफ्टी के लिए है और जो है बाइकर्स के लिए मेरी स्पेशली जो एक खुसी एक तर जिस तरह इन्होंने कहा न जब रेस्क्यू वाले हमें डाटा देते हैं वो देते हैं तुमाम ट्रफिक एक्सिदेंट जो है न ये सम्टैंग ये इन्फियूज किया जाता है कि ट्रफिक एक्सिदेंट ट्रैफिक पुलीज के फेलेर की वज़ा से उज़ाए इस नट लाइ जो शाय मैं ठाय पेमिटरि के वख़ज़ा से तहां विवाल जाए से हुसकता है गाडी गैक्सल तूट गया हुसकिवजह सकती है तायर बस्ट हो गया पुराना होनने फुजह से हुसकिवजह सकता है तो दू eld hawak विजह से ये सिर्फ इसको टोटा सा हो सकता है जिसकी वजह से वह शायद कहीं traffic issue की वजह जो जो 99% accidents है वो या user की वजह से हो रहे हैं जो road user है उसकी वज़ए या road infrastructure की वज़ए से हो रहे हैं तो एक मैं इसको थोड़ा सा clear कर दूँ दूसरा जो अभी बात हुई है हमने तक्रीबन 5,000 बैक वियू मेरे तक्सीम करने हैं जिसमें से अभी हम तक्रीबन 1,000 के कर चुके हैं उसके उपर हमने माल रोड के उपर कैम भी लगाया है उसके बाद हमने यह किया है कि साथ हमने वाक्स भी किया है उसमें मुख्लिफ और पंफ्लेट्स भी तक्सीम करने है तक लोगों को अवेर्नस और मीडिया इंचाला इसको भी हम लेके चालने एक और जो बडी रेलेवंट इन और पात किया है जो हमने बचाने के लिए तो आप अपनी जान नहीं बचाना चाहते है किसी ने बाल्टी सर पर अख लिए किसी न रहे ह 뛰, और हम अगली स्टेजने फेले बालए हुँआ योज मै जो आपकी जिंदकी बचाएगा, अभी हम अगली स्टेज पर यह करना चाह रहे थे जो x wird बैठा हुआ है जो हमारा Motor Vehicle Ordinance का section 89 है वो कहता है जो भी motorcycle के उपर बैठेगा वो helmet पहनेगा तो अभी हम यह करने जारे हैं कि जो second seater है वह भी helmet पहने और उसके लिए कितना time slot दिया गया उसके लिए जी हमने लोगों को थोड़ा सा उसके लिए अभी जो है अभी जो है ना मैंने का जी अगर और उरतों को immunity है कि जब वो गिरें तो उनको चोट नहीं सर में लगेगी तो फिर ना पहने हो तो अगर वो गिरेंगी तो उनका सर भी फट सकता है उनके उपर से भी गाड़ी गुजर सकती है फिर उनको पहनना चाहिए ताके वो बच जाए है अगर आप टेछा हैं और उनको नहीं खेलाई उनको नहीं पहनाना चाहते हैं और आप फ्लान का तो फिर उसमें इसमें आफॉर इकर आप देखे ऐं मेरु नु holds ज होगें अगर रिक चीज़ एगे कानुन POL की वह भूए कर ने का सुझ का शेयरी जए कर धुरी होने सी legitimately हाज本त की हारा जब आप कनून की डिस्रिस्पेक्ट में होते हैं, जब आप कनून को फालो नहीं करते हैं, उसका नदीज़ा निकलता है कि आप किसी ना किसी हासे का चिकार होते हैं. अजब आप कहा हैं, कुछ रिजर्वेशन जो हम पॉबलिक से सुने हैं, जब आप इंडिया में अगर इसना की प्रक्टेस हैं और उनका जो अटायर है या उनका जो बैठने का अंदाज होता है उनका नुक्सानात अब देखें क्या हैं, एक तरफ सी तारा वो बैठती हैं, और गिर जाएं तो बैलेंस थोड़ा सा भी हो जाएं, तो बैलेंस दुबारा रिटेन करना इस वेरी डिफिटल, आपके पस कोई आप्शन ही हैं, दूसरा इस तरह बैठने से जो आपकी चादर पिछे लटक रही होती है, वो पलू आपका उसमें फास जाता है और उसकी व करना जारा है, जिसमें YDA हमारी बड़ी मदद कर रही है, मैं Dr. Kazmi और उनकी टीम का शुकरिया दा करूंगा, वो भी हमारी मदद कर रही है, कि जो मोटरिफेक्टर के मैनुफेक्टरर है 16, they have gone to the court, और Honorable Justice Ali Akbar Koreshi साभ उन्होंने हमें बहुत जादा इस पर स्पोर्ट किया है कि जो मैनुफेक्टरर को पाबंद किया जाए, कि जो silencer है, आपने देखा कि इनको रेस्क्व वालों के इसका बहतर आइडिया होगा कि आपकी टांग लग जाती है, आप जाल जाती है, तो उनकी ऊपर को सेफटी की चीज़ें लगाई जाएं, इसी तरह कोई कपस अडिश से, इस तरह की चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं, कि अडिशनल सेफटी चीज़ें लगाई जाएं मोटर साइकल के ऊपर, ताकि उससे भी आपके आपके अच्सिदेंट्स काम होगे, तो वी इन्शाला उससे भी चीजों में बहतरी आएगगी, और यह जो आपने बात क कि इसका हम कर के रहे हमारी नियत क्या है विवारी नियत जान बचाने की है और वो प्रचानाया कि यह जब है विज्द थीज़ को पात Làm चीज चली आरही इसको चेंच करना और लोगों के मांदे बदलना वह चालेंजिंग है चाहे आप हैं चाहे सेफ सिटी थौरिटी है चाहे हार एक जो एक बाइंचेट है आपको पते है यहां जब तक लॉह की इंप्लिमेंटेशन किसी दंडे के साथ ना हो तब तक हम नहीं मानते हैं दरसल हमारी वही अभी तक मेंटेलिटी है कि हम आपने बाप दादा का दीन कैसे छोड़ें अभी तक हम उसी पे चल रहे हैं कि क्योंके हमारे बाप दादा इस चीज को फालो करें थे हम भी यही फालो करेंगे हालांकि ऐसा नहीं है जब भी दुनिया में जो भी चीज बहतर ह हमें आपने आप उसके मताबक मौल करना है हमें देखना चाहिए हमें इसमें से जो फाइदा किसका है यह जो कानून की इंप्लिमेंटेशन है क्या इसमें स्टेट का फाइदा है क्या इसमें आईजी पंजाब का फाइदा है क्या इसमें आईजी पंजाब का फाइदा है य यह बड़ा एक आपके सैटिस्ट्रेक्शन जॉब सैटिस्ट्रेक्शन आ रही है कि at least we have contributed something towards society और देखे यह एक चोटे से step की वज़ा से लहोर की मसाले all over Pakistan तो at least लोग दे रही है तो यह मेरी success नहीं है यह खाली आईजी साब की success नहीं है यह society की success और यह society को celebrate करना चाहिए बिल्कुल जबर जबनाब हमारे साथ यह तीनों थार्टीस के representative मौझूद है हम कॉल्स भी ले रहे हमारे नमबर आपके screen पर होगा अगर आप CTOA साब से एमजिंसी रेस्क्यू के representative से यह से बात करना चाहते हैं को सवाल करना चाहते हैं हमारे नमबर आपके screen पर होगा हमारी fines बहुत लोग है उनको भी इनहास करने की जूरूरत है और यह कोई as such tax तो होता नहीं है यह तो basically अगर आप law abiding है तो आपको वह नहीं होता लेकिन उन fines को heavy रखने का मकसद यह होता है कि उससे बाकियों की security improve होती है आप सो वह है जिए अभी revenue बढ़ेगा क्योंकि अभी हमने जी सिर्फ जैसे मैंने का कि तीन लाग के लगभग violation होगी हम तीन से पांच जार चलान रोज भेज रहें आप आप ओवर टाइम मेरे ख्याल से अपना अधाजा मेरा यह है कि यह जो मैकसिम्म वाइलेशन जो तीन लाग से काम होके चालीज पचास हजार के रेंज में आ जाएंगी जी जब compliance हो जाएंगे लोग तो और उससे यह हम अभी मदद तीन जार भेज़े इसमें से कुछ डेट के प्रॉब्लम भी हमें आते हैं तो इस सारी चीज़े जब fine-tune हो जाएंगी तो वो फिर भी एक revenue की अच्छी सोर्स बन जाएगी और इनवे शायद वो प्रोजेक्ट को सपोर्ट करने के लिए भी मददकार साब की डेफिनेटली जाम हमाई से तीनों रिप्रेजेंटेट